दोस्तो हम सब है तो क्रिकेट का फैन दोस्तो क्रिकेट में सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कौन सा होता है? बैट और बॉल तो दोस्तो क्या आपको पता है? क्रिकेट में जो बॉल होता है, उसका वजन कितना होता है? ICC का रूल क्या कहता है? MCZ law में क्या लिखा हुआ है, कब से कौन सा ball चालू किया गया है, क्या सबी cricket के लिए same ही होता है, मतलब international cricket या फिर IPL के लिए के same ball लिए उस कियाता है, test cricket या फिर ODI cricket के लिए की same weight का ball लिए उस कियाता है, women's cricket का क्या ball अलग होता है, दोस्तो सब कुछ बताऊंगा मैं इस उसके जा रहा है, 1977 में Australia ने जब introduce किया white ball तब से white ball का फ्रसरन शुरू हुआ है, red ball टेस्ट क्रिकेट में भी खेला जा रहा है, और white ball से ODI और T20 cricket खेला जाता है, दोस्तो ODI हो T20 हो या फिर टेस्ट क्रिकेट हो, सभी cricket के लिए ball जो होता है, ball का वजन एक ही रहना होता है, ह वो clear किया गया है, ball का वजन कितना होगा और ball का circumference होगा, मतलब कितना बड़ा होगा ball वो भी उस law में detail में mention किया गया है, तो दोस्तो चले जान लेते हैं क्या है locking इसमें, दोस्तो British Standard BS 5993 इसमें जो cricket ball है, उस ball में construction details दिया हुआ है, जो की dimension quality और performance denote करता है इस law में, दोस्तो जो men's cricket ball होता है, men's cricket ball का जो weight है, वो 5.5 ounce या फिर 155.9 gram मतलब 155.9 gram से लेकर 163 gram तक maximum होना चाहिए, इसके अंदर ही वो आप ODI खेलो, T20 खेलो या फिर test खेलो, सबके लिए same है, और ball का जो measure होता है, measure में जो circumference होता है, वो 22.4 cm से लेकर 22.9 cm के अंदर होना चाहिए, तो इस range में अगर कोई भी ball होता है, तो वो ICC द्वारा approve होता है, और BT standard उसे माननेता देते हैं, और IPL हो, international cricket हो, या फिर कोई भी मैच हो, सभी जगा पर ball का यही weight होना चाहिए, दोस्तों भी बात कर लेते है, woman cricket की, दोस्तों woman cricket में ball का जो वज़न है, वो कम किया जाता है, 140 gram से लेकर 151 gram के अंदर होना चाहिए, woman का cricket ball, जो महिलवा का cricket है, उसमें थोड़ा हलका ball यूज किया आता है, और उसके जो measurement होता है, measurement में circumference जो होता है, 21 cm से लेकर 22.5 cm के अंदर circumference रहना होता है, मतलब उसके जो ball होता है, ball का size भी थोड़ा छोटा होता है, मतलब आपको दीखने में उतना ज्यादा फरक नहीं आएगा, हलका सा फरक है, अब बात करते है, under 19 cricket, जो junior cricket होता है, वहाँ पर भी ball का अलग सा नियम होता है, वहाँ पर ball का weight जो है, 133 gram से लेकर 144 gram के अंदर होना चाहिए, और भी हलका होता है, junior low का ball, और जो measurement होता है, उसका 20.5 से लेकर 22 cm तक इनका circumference होना जाहिए, मतलब ball थोड़ा और छोटा हो जाता है, तो यह सब maintain करके cricket ball का वजन और size या फिर आपका से measurement maintain किया जाता है, तो दोस्तो, IPL और cricket के बारे में आपको और क्या जान करी जाए, निचे comment section में जरूर लिखेंगा, दोस्तों मुझे इंतजार है, आ आपके मिठी मेठी comment का,